हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे Indian Coast Guard Navik GD के बच्चों के लिए maths के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को। और आज का हमारा चैप्टर होगा बाइनोमियल थ्योरम। यह बाइनोमियल थ्योरम का लेक्चर थ्री है। इससे पहले हमने हमने आपके लिए दो और लेक्चर दिए हैं, तो जिन्होंने भी अभी तक उसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। और वीडियो में बढ़ने से पहले बच्चे आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो से कुछ भी नॉलेज गेन हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों में भी वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, if the third term in the binomial expansion of one plus x to the power m is minus one upon eight x square then the rational value of m is. ठीक है, तो आपको इस एम का वैल्यू बताना है। अगर किसी बाइनोमियल एक्सपेंशन, कौन binomial expansion, one plus x to the power m, ये आपके बाइनोमियल एक्सपेंशन की अगर third term one minus one upon eight into x square के बराबर है तो आपको एम का वैल्यू बताने हैं। देखिए बच्चे, हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जो भी बच्चे हमारे हैं, जो भी बच्चे हमसे अभी तक जुड़े हैं और जो भी बच्चे नहीं जुड़े हैं वो भी हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ आपको जहाँ से आपको जो भी चीज़ मिल रहा है पढ़ने के लिए आप उसको पढ़ते चले, एक एक कंसेप्ट को सीखते चले। अगर हम यहाँ पे आपको बाइनोमियल थ्योरम बता रहे हैं और कहीं और पे आपको कोई नया चैप्टर इंटीग्रेशन या फिर कोई नया चैप्टर डिफरेंशिएशन कुछ भी सिखाया जा रहा है तो वहाँ से भी सीखते चले। ठीक है, इससे क्या होगा, आपका जल्दी से जल्दी आपका सिलेबस कवर होता रहेगा। ठीक है, देखिए बच्चे, हमारे पास बहुत सारे और भी काम आ गए हैं इधर, क्योंकि आप देख रहे हैं कि हमारे साथ घटना जो घट गई है उससे हमें बहुत अभी हम परेशानी में चल रहे हैं, तो बहुत सारी काम हमें रहती हैं और भी, फिर भी हम आपके लिए समय निकाल कर जितना हो सके हमारे द्वारा हम आपके लिए मदद कर रहे हैं ताकि हमारे बच्चे को कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो बस हम आपसे यही बोलेंगे, हम आपको हमेशा बोलते हैं, याद रखिए बच्चे कि ऐसा नहीं होता है कि आप पढ़ाई किसी भी जगह से करें, बस आप मेहनत से पढ़ें ताकि क्या हो वो एक एक बताए गए कंसेप्ट आपको हमेशा याद रहे, दिमाग में रहे। आप जितना भी पढ़ के जाएं आप उतना ही बेस्ट पढ़ के जाएं ताकि क्या हो उससे अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आप एकदम डेफिनेटली बना दें। ठीक है, तो जहाँ से भी पढ़ाई हो रहा है वहाँ से पढ़े, आप पढ़ाई बिटोरे, अपने दिमाग में रखें और उसको एग्जामिनेशन में यूज करें। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि थर्ड टर्म जो इस एक्सपेंशन का वो minus one upon eight to the x square है, तो आपको रेशनल वैल्यू एम का बताने हैं। तो किसी भी के भी थर्ड टर्म, जैसे इस हमने आपको सिखाया था किसी के भी general r plus one eight term को कैसे लिखते हैं, एन सी आर कैसे लिखते थे, x to the power n minus r into a to the power r. इसका एक्सपेंशन क्या था, x plus a to the power n. इसी का एक्सपेंशन में हम लिखते थे इसको किसी भी जनरल टर्म को। तो हमारा एक्सपेंशन यहाँ पे one plus x to the power m है, तो इसके थर्ड टर्म बताने हैं आपको। ठीक है, थर्ड टर्म इसके बराबर दिया गया है तो एम का वैल्यू क्या होगा। तो थर्ड टर्म कैसे लिखेंगे, टी थ्री प्लस वन को हम थर्ड टर्म को टी थ्री को हम टी टू प्लस वन भी तो लिख सकते हैं ना। तो एन सी आर यानी एम सी आर का वैल्यू क्या डालेंगे, टू डालेंगे, और ये क्या है वन पे पावर एम माइनस टू और into x to the power क्या डालेंगे, टू डाल देंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पे आर था तो एन माइनस आर लिखते थे और यहाँ पे आर लिख देते थे, बस वही हमने किया है। तो बस अब क्या करेंगे, इसका वैल्यू किसके इक्वल दिया गया है, इसका वैल्यू दिया हुआ है हमारे x square upon eight minus x square upon eight के बराबर दिया गया हुआ है। तो एम सी टू वन पे पावर एनीथिंग तो वन ही रहेगा, into x square equal to minus one upon eight into x square.
तो ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया और m C two equal to one upon eight, वो भी माइनस में, m C two one upon eight क्या बच्चे, ये आपका माइनस में। तो आपको एम का वैल्यू फाइंड करना है, किसका, एम का वैल्यू। तो क्या है बच्चे, एम का वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, तो देखिए कैसे फाइंड करते हैं एम का वैल्यू। तो एम को हम लिख सकते हैं क्या, एम सी टू को हम क्या लिख सकते हैं, एम का factorial upon m minus two का फैक्टोरियल इंटू टू का factorial equal to minus one upon eight. तो इसको हम तोड़ेंगे तो एम को क्या लिख सकते हैं, एम का फैक्टोरियल को हम m into m minus one into m minus two का फैक्टोरियल लिख सकते हैं। हमने आपको सिखाया था कि किसी फैक्टोरियल को कैसे लिखते हैं, उसके जस्ट पीछे वाले टर्म को तोड़ते चले जाते हैं। जैसे आपका फाइव फैक्टोरियल को हम five into four into three into two factorial ऐसा भी लिख सकते हैं ना। तो वही हमने किया है, जस्ट एक एक घटाते घटाते लिखा है, तो दो बार घटाया है। ऐसा क्यों किया है, क्योंकि हमारा नीचे वाला टर्म इस तरह से कट जाएगा और नीचे क्या आ गया टू फैक्टोरियल, ये m minus two m minus two factorial से कट गया और ये हमारा किसके बराबर है, माइनस वन अपॉन एट के बराबर है। तो बस हमें क्या बच रहा है, अब इन सभी को मिटा देते हैं यहाँ से हम, समझ रहे हैं आप, इन सभी को यहाँ से मिटा देते हैं और यहाँ पे लिखते हैं हम m into m minus one upon two equal to minus one upon eight. तो टू फोर जा एट कट गया और ये क्या हो गया आपका m square minus m, m square minus m into four equal to minus one. ठीक है, तो ये हो गया आपका four m square minus four m plus one equal to zero, m square minus four m plus m minus four m plus one equal to zero. तो ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं ना, टू एम का whole square minus two into two m plus into one, एक सेकेंड बच्चे, two m into one plus one का whole square equal to zero. तो ये क्या हो गया आपका ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला हो गया। तो टू एम माइनस वन का whole square equal to zero, तो two m minus one equal to zero, तो एम इक्वल टू क्या हो गया वन बाई टू। तो एम का वैल्यू क्या होगा हमारा, एम का वैल्यू होगा वन बाई टू, यानी ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, इस सभी क्वेश्चंस को बनाते हैं। समझ में आ रहा होगा कैसे हमने बनाया है। बस जनरल टर्म हमने निकालना सिखाया है, तो उसी के इर्द गिर्द आपको हमारा प्रॉब्लम घूमता रहेगा। तो जो पिछले दो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो उस दो वीडियो को जाकर देखें, वहाँ से आपको बहुत सारे कंसेप्ट सीखने के लिए मिलेगा। बेसिक कंसेप्ट आपको सिखाया गया होगा क्वेश्चंस के थ्रू, तो उसको सीखे और क्या करें अपने क्वेश्चंस में अप्लाई करना क्या सीखे। ठीक है, तो देखिए सबसे मेथड अच्छा तरीका होता है एक किसी भी कंसेप्ट को सीखने का कि आप उसको किसी क्वेश्चंस के थ्रू सीखेंगे। अगर किसी क्वेश्चंस के थ्रू उस कंसेप्ट को सीखते हैं तो ये आपको हमेशा याद रहेगा। नेक्स्ट है the greatest coefficient in the expansion of one plus x to the power ten. ठीक है, तो आपको इस टर्म में ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट पूछा जा रहा है, तो आपको याद रखना है कि किसी भी एक्सपेंशन में one plus x to the power n है, तो हम आपको यहाँ पे क्या करते हैं जनरल बताते हैं आपको जनरल वाले वैल्यू। जैसे मान लेते हैं x plus a to the power n है, तो किसी भी एक्सपेंशन में आपका जो जनरल टर्म होता है वो हमेशा कौन सा टर्म होता है, सॉरी जनरल टर्म नहीं, ग्रेटेस्ट टर्म क्या होता है, ग्रेटेस्ट टर्म जो होता है किसी भी एक्सपेंशन में ग्रेटेस्ट टर्म जो ग्रेटेस्ट टर्म होगा उसी का कोफिशिएंट ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट होगा, होगा ना। तो वही बात है कि ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट पूछा जा रहा है तो हम ग्रेटेस्ट टर्म के ही बारे में बता दे रहे हैं। तो जो ग्रेटेस्ट टर्म होता है वो क्या होता है, हमेशा आपका मिडिल टर्म होता है, यानी बीच वाला जो टर्म होता है बच्चे किसी भी एक्सपेंशन का, वही जो होता है बच्चे आपका ग्रेटेस्ट टर्म होता है। तो यहाँ पे हम ग्रेटेस्ट टर्म कैसे फाइंड करेंगे, तो चलिए देखते हैं कैसे फाइंड करेंगे। सिंपल सा है फंडा। तो देखिए यहाँ पे हम कैसे फाइंड करेंगे हमारा ग्रेटेस्ट टर्म क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा टेन है, क्या है टेन है, तो इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, अगर one plus x to the power ten है तो इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे। अब बताइए बच्चे, गलत नहीं होना चाहिए। इस तरीके के क्वेश्चन हमने सिखाया था एकदम पहले वीडियो में ही सिखाया था आपको, और वह भी पहले क्वेश्चन में कि नंबर ऑफ टर्म्स इसमें कितने होते हैं, एन प्लस वन होते हैं। तो यहाँ क्या है, एन के जगह पे टेन है, तो ten plus one equal to eleven, कितना हो गया, इलेवन टर्म हो गया। तो इलेवन टर्म में हमारा मिडिल टर्म कौन सा टर्म होगा, इलेवेंथ इलेवेंथवें टर्म में हमारा मिडिल टर्म कौन सा टर्म होगा। तो कैसे निकालेंगे मिडिल टर्म यहाँ से, तो इलेवन में क्या करेंगे, एक और है तो इसमें एक वन जोड़ देंगे और टू से डिवाइड कर देंगे, तो ये क्या हमारा मिडिल टर्म हमारा निकल जाएगा। तो इलेवन प्लस वन कितना होता है, ट्वेल्व अपॉइंट टू, तो ये क्या हो गया सिक्स, यानी सिक्स टर्म जो होगा, सिक्सथवा टर्म क्या होगा, सिक्सथवा टर्म हमारा क्या होगा, मिडिल टर्म, मिडिल टर्म आपका होगा, ठीक है, मिडिल टर्म। तो आपको क्वेश्चन में कौन सा टर्म पूछा रहा था, तो सिक्स टर्म पूछा, पूछ आप सीधे आंसर डाल देते, लेकिन यहाँ पे कोफिशिएंट पूछा जा रहा है तो हम क्या करेंगे, इसका कोफिशिएंट निकालेंगे। तो सिक्स टर्म हम कैसे फाइंड करेंगे, इसको मिटा देते हैं। सिक्स टर्म कैसे फाइंड करेंगे, तो टी सिक्स को हम टी सिक्स को फाइंड करना है, किसे फाइंड करना है, टी सिक्स को। तो टी सिक्स को हम टी फाइव प्लस वन भी तो लिख सकते हैं। तो बस फंडा लगाएंगे अपना फॉर्मूला का जो हमने सिखाया था, टेन सी फाइव, फिर क्या करेंगे वन पे पावर टेन माइनस फाइव, फिर क्या करेंगे x to the power, x to the power क्या करेंगे आपका फाइव। तो हमें कोफिशिएंट निकालना है तो यही तो हमारा कोफिशिएंट हो जाएगा ना, एक्स वाला को छोड़ के। तो वन पे पावर की कोई भी चीज़ तो आपका वन ही होता है, तो ये हो गया आपका टेन का फैक्टोरियल और अपन क्या हो गया आपका फाइव का फैक्टोरियल और ten minus five into five का फैक्टोरियल। इसी तरह लिखते हैं आप टेन सी फाइव को इसी तरह लिखते हैं ना, तो ये क्या हो गया आपका टेन का फैक्टोरियल अपॉन फाइव का फैक्टोरियल का होल स्क्वायर, टेन का फैक्टोरियल अपॉन फाइव का फैक्टोरियल का होल स्क्वायर, यानी ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरीके से हम किसी भी ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट हमको निकालते हैं किसी भी टर्म के, ठीक है, किसी भी आपके एक्सपेंशन के ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट निकालते हैं कैसे, उसके मिडिल टर्म फाइंड कर लेते हैं और वही हमारा क्या होता है ग्रेटेस्ट टर्म होता है, और ग्रेटेस्ट टर्म का कोफिशिएंट ही हमारा ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट कहा जाता है। देखिए यहाँ पे आपको एक बहुत बेहतरीन कंसेप्ट सिखाएंगे आने वाले वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में इसके बाद जो आपका पार्ट फोर होगा तो वहाँ पे हम आपको सिखाएंगे कि हमारा जो यहाँ पे टेन है, यहाँ पे टेन ना रह के अगर इलेवन है, टेन एक क्या है इवन है और इलेवन क्या है आपका ऑड है, तो इस दोनों कंडीशन में आपका मिडिल टर्म कौन होगा, कैसा होगा, इन सभी को आपको सिखाएंगे कि ये टेन क्या है एक इवन टर्म है, इलेवन क्या है एक ऑड टर्म है। तो देखिए इस दोनों अगर यहाँ पे कोई इवन टर्म रहे और यहाँ पे कोई और टर्म रहे तो दोनों कंडीशन में मिडिल टर्म अलग अलग आएंगे, तो उसके रिलेटेड क्वेश्चंस को हम अगले वीडियो में आपको जरूर सिखाएंगे, ठीक है। तो पहले इस क्वेश्चन को समझिए, ये क्वेश्चन आपका एक एक तरह का टेलर था और नेक्स्ट आने वाले वीडियो में हम आपको इसके फुल वर्जन में आपको सिखाएंगे दोनों को कि दोनों अगर कंडीशन रहेंगे तो क्या होगा।
लगभग आपके बाइनोमियल थ्योरम के जितने क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं, जितने कंसेप्ट से क्वेश्चंस बनते हैं, उन सभी क्वेश्चंस को क्लियर करवाया गया है और आगे भी आने वाले वीडियो में आपको सभी कंसेप्ट को लगभग क्लियर करवा दिया जाएगा। यहाँ पे नोट है, इस नोट को याद रखिए और हमेशा काम आएगा ये नोट आपका कि one minus x to the power one minus x to the power minus one का जो एक्सपेंशन होता है वो होता है one plus x plus x square plus x cube up to कहाँ तक, x to the power r और प्लस कहाँ तक, इन्फिनिटी तक जाता है। तो याद रखिए जब यहाँ पे माइनस होता है, याद रखना है आपको, क्या याद रखना है कि जब यहाँ पे माइनस होता है तो सभी टर्म क्या होते हैं, प्लस में होते हैं। और कैसे होते हैं, one plus x plus x square plus x cube इस टाइप से। जब यहाँ पे प्लस होगा, इस माइनस के जगह पे आपका जब प्लस हो जाता है, यहाँ से दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे प्लस हो जाता है, तो क्या होता है, अल्टरनेट पे माइनस चलता है, पहला प्लस दूसरा माइनस, पहला प्लस दूसरा माइनस, फिर plus minus plus minus plus minus, इस तरह चलता है, ठीक है। इसका एक्सपेंशन किसका होता है, one plus x to the power minus one का। One minus x to the power minus one का क्या होता है बच्चे, sorry one minus x to the power minus one का क्या होता है, ये पूरा होता है। One plus x to the power minus one का क्या होता है, one minus x plus x square minus x cube, इस टाइप से होते हैं, ठीक है। चलिए फिर क्या करेंगे हम, अपना नेक्स्ट नया टर्म वन माइनस एक्स पे पावर माइनस स्क्वायर, ठीक है, वन माइनस एक्स पे power minus two, one minus one minus x पे पावर माइनस टू, इसका एक्सपेंशन क्या होगा, पहला वन लिखेंगे, फिर प्लस में लिखेंगे टू एक्स, फिर प्लस में लिखेंगे थ्री एक्स स्क्वायर, फिर प्लस फोर में एक्स क्यूब, ठीक है। तो इसको कैसे याद रखिएगा, तो एक फंडा तो आपको ये याद रखना है कि माइनस होगा तो सब में क्या होगा, प्लस होता रहेगा, ठीक है, माइनस होगा तो सब में क्या होगा, प्लस होता रहेगा। ये तो पहले की तरह है। इसमें चेंजिंग क्या है, चेंजिंग यही है आपका, चेंजिंग यही है आपका बच्चे कि जो यहाँ पावर होगा एक्स पे पावर, उसके हर एक पावर के एक्स के बगल वाले सभी वैल्यू वन है, लेकिन यहाँ पे क्या है आपका स्क्वायरिंग में सब में वैल्यू में चेंज हो रहा है। क्या चेंज हो रहा है, जैसे जब यहाँ पे पावर वन रहेगा तो यहाँ पे टू रहेगा, यहाँ पे पावर टू रहेगा तो यहाँ पे थ्री रहेगा, यहाँ जब थ्री पावर रहेगा तो यहाँ फोर रहेगा। तो आगे वाला टर्म क्या होगा, जब यहाँ पे हमारा x to the power four रहेगा तो यहाँ क्या होगा आपका बच्चे, x to the power four रहेगा तो क्या होगा, एक आपका ज़्यादा रहेगा, क्या रहेगा बच्चे, एक आपका ज़्यादा रहेगा, यहाँ क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, five x to the power four. तो इस तरीके से आप इसे याद कर सकते हैं। एक और टर्म है आपका, जब one plus x to the power minus two रहे तो वैल्यू तो यही रहेगा, लेकिन क्या होगा, अल्टरनेट पे माइनस, क्या होगा बच्चे, अल्टरनेट पे पहला प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस, इस टाइप से चलेगा। तो ये चार आप कम से कम याद करके रखें। One minus x to the power minus three का आपको उतना भी जरूरत नहीं है, लेकिन ये चार आप जरूर याद करके रखें क्योंकि इसी से ज़्यादातर क्वेश्चंस बनते हैं। चलिए इस पर क्वेश्चंस कुछ बना लेते हैं हम। The coefficient of x to the power n, the coefficient of x to the power n in the expansion of 1 minus 2x plus 3x square minus 4x cube plus up to कहाँ तक, इन्फिनाइट तक गया है, उस पर पावर माइनस एन। इसका आपको बताना है कि इस आपके एक्सपेंशन में x to the power n का कोफिशिएंट है, x to the power n का कोफिशिएंट। तो हमने आपको सिखाया है कि कोई भी टर्म आपका x plus a to the power n में इस टाइप के अलग अलग क्वेश्चन हमने सिखाया था कि उसमें किसी भी टर्म को कोफिशिएंट को कैसे फाइंड करते हैं, तो उस टाइप के टर्म को हमने सिखाया था आपको। लेकिन यहाँ पे क्या है आपका थोड़ा सा चेंजिंग है, थोड़ा सा क्या है क्वेश्चन में चेंजिंग है। यहाँ पे क्या किया गया जा रहा है बच्चे, एक्सपेंशन को थोड़ा सा खोल दिया जा रहा है, तब आपसे पूछा जा रहा है। तो आप तो बस स्मार्ट लड़के हैं, आप, आप तो स्मार्ट बच्चे हैं, तो कैसे आप बनाइएगा। तो इसका हमने आपको तुरंत अभी एक्सपेंशन सिखाया है। ये किसका एक्सपेंशन है, one minus two x plus three x square, ये किसका एक्सपेंशन है, देखिए सबको मिटा देते हैं। इसका आप क्या कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
चलिए ये क्या करते हैं, पूरा को मिटा देते हैं, ठीक है। चलिए देखिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। तो ये देखिए किसका एक्सपेंशन है, ये हमारा एक्सपेंशन दिख रहा है one plus x to the power minus two का। ये किसका एक्सपेंशन है, one plus x to the power minus two का, और ये क्या है, माइनस एन है, तो इसे हम लिख सकते हैं one plus x to the power two n, one plus x to the power two n हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसके एक्सपेंशन में हमें किसका वैल्यू निकालना है, x to the power n का coefficient, x to the power n का coefficient, x to the power n का कोफिशिएंट। तो देखिए कितना सिंपल है, आपको उसमें जनरल टर्म का भी यूज नहीं करना पड़ेगा। देखिए दिमाग लगाइएगा कैसे बनेगा। पहला टर्म इसको हम कैसे लिखेंगे, इसको हम लिख सकते हैं टू एन सी जीरो वन पे power two n minus zero यानी टू एन, और एक्स टू द पावर क्या होगा, जीरो होगा। फिर प्लस दूसरा टर्म क्या होगा, n C two n C one, one पे power two n minus one. तो देखिए वन को हम क्या करते हैं, स्किप करते जाते हैं, अब वन का कोई जरूरत नहीं है, वन पे कोई भी पावर वन ही रहेगा, तो सिंपल एक्स को लिख लेते हैं, ठीक है। तो x to the power one, फिर plus two n C two x to the power two, तो अप टू कहाँ तक, अगर यहाँ पे जब हमारा टू एन, जब हमारा क्या हो बच्चे, एक सेकेंड मार्कर ही नहीं चल पाता है कभी कभी, जब यहाँ पे हमारा टू एन सी एन रहेगा तो एक्स टू द पावर क्या होगा, एन रहेगा। जब जीरो है तो जीरो है, वन है तो वन है, टू है तो टू है, तो एन रहेगा तभी तो एन रहेगा। तो हमें क्या पूछा जा रहा है, कोफिशिएंट पूछा जा रहा है। किसका कोफिशिएंट पूछा जा रहा है, किसका बच्चे, हमें कोफिशिएंट पूछा जा रहा है x to the power n का। तो एक्स टू द पावर एन का कोफिशिएंट तो यही होगा ना, टू एन सी एन, क्या होगा, two n C n is the right answer. तो देखिए इसको तोड़ लेंगे अब हम, तो ऑप्शन में टू एन सी एन तो नहीं दिया हुआ है, तोड़ के दिया हुआ है, तो तोड़ के लिखेंगे टू एन का फैक्टोरियल अपॉन टू एन में से एन गया तो एन का फैक्टोरियल इंटू एन का फैक्टोरियल, तो क्या हो गया, टू एन का फैक्टोरियल अपॉन एन का फैक्टोरियल का whole square, two n factorial upon n का फैक्टोरियल का होल स्क्वायर, यानी option number B. Simple question था, बस थोड़ा दिमाग लगाना था, ये एक फंडा था और नेक्स्ट फंडा यहाँ पे था, ठीक है। तो थोड़ा आप जब दिमाग लगेगा, हमारे जितने क्वेश्चंस हमारे पिछले वीडियो में दिए हैं, अगर उन सभी क्वेश्चंस को आपने अगर बिना स्किप किए देखा होगा तो इन ये सभी क्वेश्चंस आपको बिल्कुल लल्लू टाइप के क्वेश्चंस लगेंगे, ठीक है। एक बार बना लीजिए, अगर मुश्किल होता है कोई बात नहीं, सीखने का चाहिए आदमी को, हमेशा सीखते रहना चाहिए, तो सीख लीजिए एक बार कि अगला बार आपको कभी प्रॉब्लम ना हो। कहा जा रहा है general term in the expansion of a plus b to the power n. बस लीजिए, ये तो लल्लू वाला क्वेश्चन दे दिया, इसमें जनरल टर्म पूछा जा रहा है तो टी आर प्लस वन पूछा जा रहा है, तो T r plus one term कैसे निकालेंगे, हमने सिखाया था आपको। पहले क्या करते थे, एन लिखते थे, सी आर लिखते थे, पहले वाले को ए, उस पर घटाते थे एन माइनस आर, फिर बी लिखते थे और इस पर क्या करते थे, इसको चढ़ा देते थे। तो क्या हो गया, n C r a to the power n minus r b to the power r. Option match कीजिए, option number D, n C r a to the power n minus r b to the power r, क्या होगा, सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो इस तरीके से क्या करेंगे, जनरल टर्म हम लिखेंगे। नेक्स्ट है आपका तो coefficient of x to the power n in the expansion of something. देखिए one plus x plus x square plus क्या है, माइनस एन, इसके एक्सपेंशन में आपको x to the power n का कोफिशिएंट बताने हैं। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है बच्चे, तो अब ये सभी क्वेश्चंस को बना लेंगे हम। ये किसका एक्सपेंशन है, ये हमने तुरंत सिखाया था, ये one minus x to the power किसका एक्सपेंशन है, one minus x to the power minus one का एक्सपेंशन है, और पहले से माइनस एन लगा हुआ है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, one minus x to the power minus minus plus और ये क्या हो जाएगा एन। तो one minus x to the power n का एक्सपेंशन में x to the power n का कोफिशिएंट आपको बताने हैं। तो चलिए इसको थोड़ा सा स्मार्टली तोड़ते हैं हम, कैसे, n C zero, n C zero पहला, फिर क्या लिखेंगे वन पे पावर एन माइनस जीरो, तो वन को छोड़ देते हैं, सिंपल इसे लिखते हैं, तो माइनस X to the power zero, फिर n C zero sorry n C one minus x to the power one, फिर n C two minus x to the power two, up to क्या होगा n C n minus x to the power n. तो किसका आपको कोफिशिएंट पूछा जा रहा है, x to the power n का। तो x to the power n का कोफिशिएंट क्या होगा बच्चे, यही होगा पूरा वाला पीछे वाला। तो क्या है हमारा कोफिशिएंट, कोफिशिएंट इक्वल टू क्या हो गया बच्चे, कोफिशिएंट इक्वल टू हो गया हमारा x to the power minus one पे पावर एन हो गया। पहले क्या लिखते हैं, कोफिशिएंट को लिखते हैं एन सी एन, और ये क्या हो गया एक माइनस वन पे पावर एन। अब देखिए बच्चे क्या करेंगे, इसको छोड़ देंगे। तो ये आपको याद रखना है, इस कंसेप्ट को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। ये आप कंसेप्ट एकदम ध्यान में रखिए कि इसको आपको नहीं छोड़ना है। क्यों नहीं छोड़ना है, क्योंकि यहाँ पे हमें एन का वैल्यू पता नहीं है कि आखिर एन हमारा ऑड है इवन है क्या है। अगर एन हमारा ऑड होगा तो ये तो माइनस वन रह जाएगा, हमारा आंसर तो प्लस में हमेशा आप इसको छोड़ दीजिएगा तो आंसर तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, जो कि क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो मान लेते हैं यहाँ पे अगर हमारा ऑड रह गया, एन के जगह पे अगर ऑड रह गया तो ये हमारा निगेटिव हो जाएगा, तो आंसर क्या होगा माइनस एन सी एन। और एन हमारा क्या होगा, अगर इवन रह गया तो ये क्या होगा प्लस एन सी एन। तो दोनों कंडीशन में हमारा आंसर चेंज हो रहा है, तो इसके कारण हम इसे छोड़ नहीं सकते हैं। क्वेश्चन में हमें कहा नहीं जा रहा है कि एन क्या है हमारा, ठीक है। तो चलिए एन सी एन का वैल्यू क्या होगा, एन सी एन का वैल्यू होगा factorial n upon n factorial into n minus n, यानी जीरो फैक्टोरियल। तो जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू वन होगा, एन से एन कट गया, ये क्या होगा वन हो गया, ठीक है। तो इसका वैल्यू तो हमें वन मिल गया और इसका क्या मिला माइनस वन पे पावर एन। तो आंसर क्या होगा माइनस वन पे power n is the right answer. Option match कीजिए, option number B minus one पे power n is the right answer. तो इस तरीके से क्या करना है, क्वेश्चंस को बनाना है। तो ये आपके एक बेहतरीन कंसेप्ट थे, एक अच्छे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस थे। यहाँ से आपको क्वेश्चंस को बच्चे तोड़ तोड़ कर भी आपको कंसेप्ट पूछा जा सकता है। छोटे छोटे क्वेश्चंस जैसे आपको इसका एक्सपेंशन करके पूछा जा सकता है, सिंपल एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है। दूसरा सिर्फ यहाँ तक आपको ऑप्शन में दे दे, यही आंसर आपको पूछ दे तो ये भी एक बन सकता है। तीसरा है क्या है आपका बच्चे, सिंपल आपको कोफिशिएंट है तो ये एक नया कोफिशिएंट पूछ दे आपको। तो तीन तीन क्वेश्चन एक से बन रहे हैं, तो ये एक अच्छे लेवल के क्वेश्चन हो जा हो जाते हैं। तो इससे अगर तोड़ के क्वेश्चन भी पूछेगा तो आप बना पाइएगा, लेकिन तभी बना पाइएगा ना जब आपको कंसेप्ट याद रहेगा और कंसेप्ट अच्छे से समझ पाइएगा। तो चलिए बच्चे वीडियो को रखते हैं यहीं पे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें आप जरूर बताइएगा। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।